अब दाल चावल तो सबके घर में रोज़ ही बनते हैं और अक्सर एक कप जितनी दाल तो बच ही जाती है। तो बची हुई दाल से देखिए मैंने कितने सारे पकोड़े बनाए हैं, वो भी इतने सॉफ्ट है अंदर से और बाहर से ये उतने ही क्रिस्पी है। अगर आप ये पकोड़े किसी को खिलाएंगे तो ये कोई भी नहीं बता पाएंगे कि आपने बची हुई दाल से इतने सारे पकोड़े बनाए हैं।
तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर से देखिए। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हमें बची हुई दाल लेनी है। तो मेरे पास यहाँ पे रात की बची हुई एक बाउल जितनी दाल है। आप चाहे तो फ्रेश दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इसे एक बाउल में निकाल लेना है। अगर दाल में कोकम या कड़ी पत्ता हो तो इसे निकाल लें। अब इसमें हमें कुछ चीज़ें इस्तेमाल करनी है। तो सबसे पहले मैंने प्याज और हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है, उसे इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। अब इसे दाल के अंदर ऐड कर देंगे। अब पकोड़े बना रहे हैं तो इसमें अजवाइन का इस्तेमाल ज़रूर से करना है। अजवाइन से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप इसमें हींग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही में हम जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार अच्छे से मिक्स हो जाए कि इसमें हम बेसन का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं यहाँ पे मैंने डेढ़ कप बेसन का इस्तेमाल किया है। सारा बेसन एक साथ ना डालें क्योंकि आपकी दाल कितनी ठीक है, कितनी गाढ़ी है, कितनी पतली है, उस पर ही डिपेंड करता है। तो थोड़ा-थोड़ा करके आप बेसन का इस्तेमाल करें क्योंकि इसमें हमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ही नहीं करना है। अब दाल के पकोड़े को हमें क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम दो टेबलस्पून सूजी का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे नॉर्मल वाली सूजी जिसे हम उपमा बनाते हैं उसी का ही इस्तेमाल किया है। आप स्वाद अनुसार नमक ऐड करें। नमक दाल में भी होता है तो नमक डालते वक्त थोड़ा ध्यान दें, नमक ज़्यादा ना हो जाए। अब दाल में ऐड की हुई सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए पकोड़े का आटा कितना ठीक होना चाहिए। एक स्पून में डाल के आप उल्टा करें, देखिए बिल्कुल ही गिर नहीं रहा है, यानी कि हमारा ये बैटर परफेक्ट रेडी है। अब पकोड़े अंदर से सॉफ्ट बने इसके लिए मैंने जो फ्राई करने के लिए ऑयल रखा है उसमें से दो चम्मच हम ऑयल ये जो बैटर बना के रखा है उसमें ऐड कर देंगे। गरम ऑयल ऐड करने से क्या होगा ना, हमारे जो पकोड़े हैं वो अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। अब हमारा ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है तो इस तरह से स्पून में आप थोड़ा-थोड़ा बैटर ले और इस तरह से उसे फ्राई कर ले। पकोड़े फ्राई करते वक्त गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखें, बिल्कुल ही हाई ना रखें। तो देखिए मीडियम आंच पे हमने पकौड़ों को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो आप देख सकते हैं हमारे पकौड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब ये गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाने पे हम इसे ऑयल में से निकाल लेंगे और एक टिश्यू पेपर में हम इस तरह से उसे रख देंगे ताकि जो एक्सेस ऑयल है वो बिल्कुल ही ना रहे। तो देखिए हमने एक कप बची हुई दाल में से कितने सारे पकौड़े बनाए हैं। तो देखिए हमारे ये पकोड़े कितने सुंदर लग रहे हैं। सिर्फ सुंदर ही दिखने में नहीं, खाने में भी ये उतने ही टेस्टी है। तो ये देखिए बाहर से ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं और लेकिन अंदर से ये उतने ही सॉफ्ट है। तो देखिए मैं आपको एक तोड़ के भी बताती हूँ कि ये अंदर से कितने सॉफ्ट है।
ये देखिए, एकदम ही सॉफ्ट है, लेकिन ये बाहर से उतने ही क्रिस्पी है। तो बचे हुए दाल के पकोड़े मैं तो टोमेटो केचप के साथ एंजॉय कर रही हूँ। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे ज़रूर से बताइए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलेंगे फिर से एक ऐसी ही रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।